करना चाहता करे। हुँ?
हुँ। तो इसमें तो मुस्लिम के पास और और एक एडवांटेज भी होना चाहिए कि अ, हम तो मटेरियलिस्टिक दुनिया में अपना मेहनत करके चीज़ें अचीव करते हैं और वो मुस्लिम भी करते हैं, ये कॉमन हो गया।
हाँ, सिंपल है।
पर उनको एक प्लस पॉइंट ये मिलेगा कि वो अल्लाह से उनको हेल्प भी मिल रहा है, मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में अचीव करने का।
हुँ।
ये आप मानते हैं क्या?
हाँ, तो अल्लाह ने कौन-सा कहा है कि <clears throat> मैं जनाब जो मेरे पास आएगा उसकी मदद नहीं करूँगा या मुझसे दुआ ना माँगो या फलाँ बेनिफिट सिर्फ़ उसको है। एक बंदा खुद ही नहीं अगर अल्लाह की तरफ ईमान लाना चाहता, तो इसमें बेनिफिट नुकसान तो उसने खुद उठाया ना। बिल्कुल मुसलमानों का बेनिफिट है। मुसलमानों को जो बेनिफिट है, वो ये बेनिफिट है कि वो ईमान लाए, अल्लाह ताला के सामने उन्होंने गिड़गिड़ाया, दुआ माँगी, अगरचे उनके ऊपर भी परेशानियाँ आएँगी।
हुँ।
याद रखो, अगर कैंसर किसी एथिस्ट को होता है, तो कैंसर मुस्लिम को भी होता है। ठीक है ना?
हुँ।
कोविड अगर किसी एथिस्ट को हुआ था ना, तो मुसलमान को भी होता है।
पर चांस तो नहीं नहीं, पर चांस मतलब अ, कम होना चाहिए ना, मुस्लिम को कम सफ़र करना चाहिए बाकी लोगों से, पर हम इस दुनिया में देखते हैं सफ़रिंग मुस्लिम ज़्यादा करते हैं।
नहीं, ये हाँ। हाँ, सफरिंग जो है ना, ये सब्जेक्टिव एक इसकी डेफिनिशन होनी चाहिए, मगर इससे बड़ा चीज़ डिस्कस करते हैं, इससे बड़ी चीज़ करते हैं इससे ऊपर की। वो ये है, अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है तुम आज़माए जाओगे। मोमिन को कहा है। <laughs> ठीक है। कमाल बात ये है, काफ़िर के बारे में नहीं आता कि तुम्हें दुनिया में आज़माया जाएगा। मोमिन के बारे में आता है। पता है क्यों? क्योंकि सवाल उठता ही मोमिन के लिए था कि यार हैं, मोमिन तो अल्लाह पे ईमान लाता है, इसको क्यों नुकसान हुआ? मोमिन तो अल्लाह पे नु- ईमान लाता है, इसका बच्चा क्यों फ़ौत हो गया? मुसलमान तो अल्लाह पर यकीन रखता है, इ- इसकी तलाक क्यों हो गई? इसका बिज़नेस क्यों फ्लॉप हो गया? इसीलिए सवाल उठता ही मोमिन का था। तो कुरान में कभी ये नहीं कहा गया कि मैं काफ़िर को आज़माऊँगा। अल्लाह ने कहा मैं मोमिन को आज़माऊँगा। ठीक है? अल्लाह अल्लाह ताला फ़रमाते हैं मैं तुम्हें आज़माऊँगा, तुम्हारी जानें जाएँगी, तुम्हारा तिजारत तबाह हो सकती है, तुम्हें जान-माल का नुकसान हो सकता है, तुम्हें तुम्हारी महबूब चीज़ें खोनी पड़ेंगी, बहुत सी चीज़ें होंगी।
अच्छा।
ये सारी चीज़ें अल्लाह ने कही। इम्तिहान तो दुनिया के अंदर है ना देखो अ, मिसाल के तौर पर एक एथिस्ट है, उसको अल्लाह ताला माल देते हैं।
हुँ।
ये देखने के लिए कि वो अच्छे कामों में लगाता है कि नहीं और दूसरा वो ये क्यों नहीं सोचता कि कितने और लोग हैं जिनके पास ये नहीं थी, तुम्हारे पास ऐसा ख़ास क्या है?
हुँ।
और वो अल्लाह के पास पलटे। और एक मोमिन को अल्लाह आज़माते हैं कि उससे माल छीन लिया या उसको आज़माइश में डाला, तो ये देखने के लिए या ये सामने हमारे आता है, ऐसी एग्ज़ाम्पल्स आती हैं।
हुँ।
कुछ लोग कहते हैं ना अल्लाह को क्या ज़रूरत है आज़माने की? नहीं, हम लोग ज- जब भी किसी की आज़माइश हो रही होती है, दुनिया में कई लोग उससे सीखते हैं। मिसाल के तौर पर मैं तुम्हें एक मिसाल देता हूँ। मेरे एक बहुत साल पहले कोलीग थे, तब मैं एक जगह पे ना जॉब कर रहा था, तो मेरे एक कोलीग थे, वो हैंडीकैप थे।
हुँ।
दोनों टांगे नहीं चलती थी, दोनों हाथ नहीं चलते थे, व्हील चेयर पे होते थे। और मगर ये थोड़े इंटेलिजेंट माशाअल्लाह, अब फ़ौत हो गए हैं, अल्लाह बख्शे। तो <clears throat> मैंने ना उनसे मेरी आदत है, मैं जब कभी अपने यारों दोस्तों में, अपने कोलीग्स में बैठूँ तो मैं इस तरह के सवाल ज़रूर पूछता हूँ, अगर कोई टफ सिचुएशन में गुज़र रहा है। ये मैं तुम्हें वो मिसाल देने लगा हूँ कि जब कोई इम्तिहान में या प परेशानी के अंदर होता है ना, उससे हमारे सीखने के लिए क्या मिलता है। मुझे कितनी मोटिवेशन और कितनी पॉज़िटिविटी पॉज़िटिव एनर्जी मिली थी उस बंदे से, मैं तुम्हें उसकी एग्ज़ाम्पल देने लगा हूँ। तो चाय पीने के लिए ना हम कैफ़ेटेरिया के ऊपर किसी जगह पे बैठे। अच्छा हाथ उनके यानी ग्रिप नहीं कर सकते थे मगर ऐसे मुड़े होते थे तो क पेन पेंसिल छोटी-सी पकड़ के ऐसे हिला लेते थे या कोई चीज़ पकड़ के हल्का-फुल्का चम्मच पकड़ के ऐसे कर लेते थे, मगर हाथ हिलते रहते थे, यानी वो सही तरह ग्रिप नहीं थी। अच्छा, मैं उनके पास बैठा, मैंने उनको कहा मैंने कहा यार उनकी एज हो चुकी थी उस वक़्त मेरे ख़्याल से 54 थी। उस वक़्त की बात कर रहा हूँ, 54-55 थी। तो मैंने उनको कहा, मैंने कहा आप कब से ऐसे हैं? तो उन्होंने कहा मैं 5 साल से 5 साल की उम्र में मुझे ये चीज़ हो गई थी। मैंने कहा पहले नॉर्मल थे? उन्होंने कहा पहले मैं बिल्कुल नॉर्मल था, दौड़ता था, स्कूल जाता था बच्चों के साथ, हर चीज़ मेरा नॉर्मल था 5 साल में। मगर जैसे ही 5 साल मेरे गुज़रे हैं तो आहिस्ता-आहिस्ता मेरी बॉडी जो है वो डिसेबल होना शुरू हो गई। पहले टाँगें हुई, फिर मेरे दो पहला एक हाथ हुआ, फिर दूसरा हाथ हुआ, करते-करते मैं बिस्तर पे आ गया और व्हील चेयर पे थे वो। मैंने उनको कहा, मैंने कहा अगर मैं आपकी एज का अंदाज़ा करूँ 55 राउंड मानूँ हाँ, स्टीफन हॉकिंग टाइप। तो मगर स्टीफन हॉकिंग पर तो बड़ी उम्र पे जाके हुआ था ना, मेरे ख़्याल से हो गया था कोई 20, 22, 23 का हो गया था। तो वो तो 5 साल के थे। मगर स्टीफन हॉकिंग की भी बड़ी हिम्मत है, नो डाउट। स्टीफन हॉकिंग के ऊपर जो मूवी है ना, वो है द थ्योरी ऑफ एवरीथिंग। हाँ, nominee Oscar nominee Academy Award nominee movie है, theory of everything. No doubt Stephen Hawking से आप लाख इख्तिलाफ करें मगर हाँ, 19 साल का, 18-19 साल का या 20 साल का जब था। मगर स्टीफन हॉकिंग की स्टोरी से बहुत कुछ सीखने को मिलता है, इसमें कोई शक नहीं, as a person as a person. खैर। तो योहान साहब मैं उस बंदे के साथ बैठा, मैंने कहा पा कहता 5 साल, मैंने कहा 55 राउंड फिगर आपकी मानूँ, तो 50 साल ज़िंदगी के आपने व्हील चेयर के ऊपर और ये स्ट्रगल करते हुए गुज़ारे हैं। मैंने उससे कहा, मैंने कहा यार कभी ज़िंदगी में एक लम्हे के लिए अल्लाह से गिला शिकवा हुआ है? सुनना योहान ज़रा। एक मोमिन है, मुसलमान है। अब देख अब देखना कि आज़माइश और परेशानी एक मोमिन किस तरह रिसीव करता है।
हुँ।
अब आप उसकी ज़ुबान सुनना उस बंदे की, फ़ौत हो गया है, अल्लाह उसको बख्शे। मैंने उनको कहा, निसार नाम था उनका या निज़ार, निसार नाम, पुरानी बात बता रहा हूँ। अच्छा। मैंने उनको कहा, मैंने कहा मुझे बताएँ इन 50 सालों के अंदर कभी अल्लाह से गिला किया हो कि या अल्लाह मेरे साथ क्यों किया तूने ये? मैं भी तो नॉर्मल इंसान था।
मैं भी तो चलता फिरता था, मेरे साथ क्यों किया तूने? कहते हैं आमिर बेटा, मेरे ज़हन में जब ये बात आती थी ना, तो मैंने स्टार्ट के अंदर ही ना, अब वो बताने लगे हैं, कहते हैं जब मैं यंग था तो मैं अपने इर्द गिर्द नौजवानों को देखता था। जवानी बड़ी खतरनाक चीज है। अल्लाह, जितने लोग इस वक्त सुन रहे हैं, अल्लाह ताला आप लोगों को सेहत और तंदुरुस्ती में रखे। जवानी के अंदर बिस्तर पर लेट जाना या जवानी में माजूर हो जाना, ये बहुत खतरनाक चीज है। आप इसका अंदाजा नहीं कर सकते हो ये कितनी बड़ी आजमाइश है कि एक आदमी जवान हो, जोश हो, दुनिया फतह करना चाहता हो, दुनिया की रंगीनियों से वाकिफ होना चाहता हो, एडवेंचर करना चाहता हो, एम्बिशियस हो, कलरफुल हो, उसके ख्वाब हों, उसके जज्बे हों, उसके गोल्स हों, वो पता नहीं क्या उसके अंदर तूफान चलता है, यकायक उसकी जिंदगी अपसाइड डाउन होकर वो बिस्तर पे पड़ जाए। तो बहुत मुश्किल आजमाइश है, बहुत मुश्किल। तो मुझे कहने लगा, मैं जब जवान हुआ था तो मेरे ज़हन में जब ये चीज आती थी ना, तो मैंने अल्लाह से गिड़गिड़ा के एक चीज पेश की। हुँ? मैंने कहा अल्लाह, अगर मैं इस परेशानी को सब्र और इत्मीनान के साथ बर्दाश्त कर लूं तो तू मुझे जन्नत में दाखिल करेगा और मुझे अगली जिंदगी मेरी बेहतरीन करेगा, तो मेरे दिल को इत्मीनान दे दे, मुझे सेटिस्फाई कर दे, मुझे रिलैक्स कर दे, मुझे बेचैनी से और इन परेशानियों से सुकून दे दे, मेरी सफरिंग को आसान कर दे, जो मेरी अंदर रूह की सफरिंग है उससे मुझे सुकून दे दे, मैं इसे बर्दाश्त करूंगा। वो कहता है वो दिन है, और अब वो फौत हो चुका हुआ है, अल्लाह बख्शे, फौत हो गए हैं। लास्ट टाइम वो उम्रा करके आए थे, मुझे पता चला, उसके बाद मुझे खबर मिली है कि उनकी डेथ हो गई। मैं चूंकि सिटी में नहीं था तो इस वजह से मैं उनके जनाजा पे तो नहीं जा सका, मगर मुझे खबर मिली तो मैंने उनके लिए मगफिरत की दुआ की। वो बंदा कहता है उसके बाद से अल्लाह ताला ने मेरे दिल में उस ख्याल को जन्म ही नहीं लेने दिया। पचपन साल का वो हो गया था। तो वो कहता है मुझे जिस चीज ने सेटिस्फाई रखा, सुकून में रखा, वो ये ईमान था कि अल्लाह ने मुझे अगर इस आजमाइश में डाला ना तो वो मेरी अगली जिंदगी आसान कर देगा। अब मुझे बताओ कि दुनिया जहान के पहाड़ तोड़ो, दुनिया जहान के सितम ढा दो, दुनिया जहान की परेशानियां एक मोमिन के सामने रख दो, उसके चेहरे पे मुस्कुराहट ही नजर आती है। ला तकनतू मिर रहमतिल्लाह, ला तहज़न इन्नल्लाह मअना इन्नल्लाह मअस साबिरीन वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुहु वयर्ज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब वयर्ज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब वयर्ज़ुक़हु।
सफरिंग जिस चीज का नाम है ना, वो इंसान कैसे कैरी करता है अपने बाहर की दुनिया को, सफरिंग उस चीज का नाम है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। बुद्धा का भी यही कॉन्सेप्ट है ना, बुद्धा तो यही कहता है, वो बीवी बच्चों को छोड़ के इसीलिए चला गया था, उसने कहा ये सफरिंग करते हैं, टेंस करते हैं, अलग कर लो अपने आप।
हम्म।
तो अ- हम हम अलग होने का कॉन्सेप्ट तो नहीं मानते, मगर हम ये मानते हैं कि सफरिंग को फेस करना और उसको एडमिट करना, चैलेंज को, ये ईमान है। आप भाग नहीं सकते हो हकीकत से, मौत हकीकत है, मोमिन को भी आनी है और एक नॉन मोमिन को भी आनी है।
अच्छा।
आप उसको फेस करो, उस हकीकत को, ये हकीकत है। मैं माज़रत चाहता हूँ मैं थोड़ा, क्योंकि इस मामले में थोड़ा
हाँ नहीं, कोई बात नहीं। वैसे आप वैसे आपका मतलब ये पॉइंट ऑफ व्यू मतलब अच्छा है, मतलब ये समझ में आ गया। पर मेरा मतलब आपसे ये पॉइंट जानने से पहले मेरा मतलब कुछ अलग ही सोच था कि सफरिंग मुस्लिम ज़्यादा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि गॉड कुछ हेल्प नहीं कर रहा है, ये मेरा पहले मतलब मानना था। पर आप आपने अभी अलग पर्सपेक्टिव दिया, तो ये भी मतलब अच्छा है मतलब एक तरफ।
हम्म। कुरान में मैंने जितनी बातें की है ना, ये कुरान में कुरान में एक वाकया है, ये जो आपका पर्सपेक्टिव है ना, इसलिए बना क्योंकि हम मटीरियलिस्टिक अप्रोच रखते हैं ना दुनिया में। मिसाल के तौर पर मैं देखूंगा अगर किसी आदमी के कपड़े फटे हुए हैं, किसी आदमी का जूता टूटा है, तो मैं समझूंगा ये बहुत ही परेशान है। और जो अच्छी गाड़ी में बैठा हुआ है, अच्छे घर में रह रहा है, अच्छा सूट बूट पहना हुआ है, तो आप समझेंगे ये बड़ा खुश है। आपको क्या पता कि जो गाड़ी में बैठा है, जो अच्छा सूट बूट में बैठा है, पहन के बैठा हुआ है, उसको कैंसर हो,
हम्म।
वो कैंसर का मरीज हो, उसके पास छह महीने हो।
हम्म।
और जिसके सूट फटा हुआ है, जिसका जूता फटा हुआ है, वो हेल्दी हो, और हो सकता है आप उससे बात करो वो ज्यादा खुश हो, सुकून में हो। हुआ ये है कि हम लोगों की चूंकि मटीरियलिस्टिकली इतना इन्फ्लुएंस हुआ, ये जो जाहिरी दुनिया है, ये वर्ल्डली थिंग्स इतनी हम पे इन्फ्लुएंस हुई हैं कि हमारी डेफिनेशंस ही करप्ट हो गई हैं। सफरिंग की, हैप्पीनेस की, पीस की, रिलैक्सेशन की, सेटिस्फेक्शन की, मेडिटेशन की, सारी डेफिनेशंस करप्ट हो चुकी हुई हैं। उसमें सबसे बड़ा ब्लंडर ये हो गया कि हमने ये सोचना शुरू कर दिया कि चूंकि फलस्तीन में जुल्म हो रहा है, चूंकि अफगानिस्तान में ये हो रहा है, चूंकि सभी हो रहा है, लिहाजा अल्लाह नहीं है, नाउज़ बिल्लाह। यार ये क्या बात हुई?
अल्लाह ने खुद कुरान के अंदर ये वाकया मौजूद है। मूसा अलैहिस्सलाम की जो कौम थी ना बनी इसराइल, उन वो कमजोरी में थे। उनकी बेहतरीन मिसाल है कुरान के अंदर सूरह बकरा में। अगर किसी कौम ने मजलूमी के हालत में, खास तौर पर हमारे उन देशों के लोग जिन लोगों जिन जगहों पर मुस्लिम कम्युनिटी के साथ जुल्म और ज़्यादती हो रही है, उन लोगों को चाहिए कि वो सूरह बकरा में बनी इसराइल का वो वाकया पढ़ें। इसी तरीके से मूसा अलैहिस्सलाम का जो मुकालमा अपनी कौम के साथ वो पढ़ लें। उसमें बनी इसराइल का ये गिला था कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, अगर अल्लाह हमारे साथ है, हम सच्चे हैं, तो फ़िरौन को दौलत क्यों दी हुई है? उ, उसको उसके पास इतना क्यों माल है? उसके पास इतनी ताकत है और हम उसके मद्दे मुकाबले कमजोर हैं। उसके पास आयरन डोम है, उसके पास वेस्ट की बैकअप है, उसके पास जनाब अमेरिका भी सपोर्ट कर रहा है, तो हम किधर खड़े हैं, हम किस जगह पे हैं? तो आगे से जवाब आता है, वो ये है कि जब अल्लाह ने किसी कौम को इनकलाब के जरिए बदलना होता है ना, तो वो मुतरिफीन को छूट देता है कि वो दुनिया में खून खराबा करें, ताकि लोगों के आजमाइश में पड़ने के बाद वो ईमानदार लोग निखर कर सामने आए जो लोग अदल और इंसाफ पैदा करें। ये तो
अच्छा।
हाँ, तो होता क्या, मिसाल के तौर पर आपने एक बंजर जमीन है ना, उस बंजर जमीन के ऊपर अगर आपने फसल खड़ी करनी है, एग्रीकल्चर करना है, तो पहले आपको हल जोतना पड़ता है।
हम्म।
हल जोतने के लिए आपको पता क्या करना है? खुरेदना पड़ता है, फाड़ना पड़ता है उस जमीन को, खोदना पड़ता है, क्योंकि ऊपर की जमीन खुश्क हो चुकी होती है, सख्त हो चुकी होती है, चटियल हो चुकी होती है। उसको जब आपने चीरना है, फाड़ना है, उसके नीचे से गीली मिट्टी निकलती है, उसके ऊपर बीज फेंका जाता है, फिर पानी फेंका जाता है, फिर ये होता है। इसी तरह कौमें होती हैं। कौमें जब सख्त हो जाती हैं ना, लोग ईमान नहीं लाते, सख्त दिल हो जाते हैं, अड़ियल हो जाते हैं, चटियल हो जाते हैं, दिमाग उनके बंजर हो जाते हैं, हैं? और नौजवान कंजर हो जाते हैं। जो सीधी बात है, नौजवान कंजर, दिमाग बंजर हो जाते हैं ना जिन कौमों के। इकबाल कहता है ना, अगर जमा हो मेरी कौम के जसूर गयूर, कलंदरी मेरी कुछ कम सिकंदरी से नहीं। सारी बात थी नौजवानों की। जब नौजवान हिम्मत हार जाते हैं ना, उसके बाद फिर सर्जरी शुरू होती है। और अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि फिर ठीक है, तुम नहीं हो तो तुम्हारी जगह पर एक और कौम आएगी, वो इंसाफ और अदल पैदा करेगी। तो योहान फलसफा समझना आपने कुरान या इस्लाम का जो कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड है ना, उसमें जो फिलोसफी है, उस फिलोसफी के अंदर मेजोरिटी, पावर।
और यानी इस तरह के जो मटीरियलिस्टिक अप्रोच उस बुनियाद के ऊपर चीजों को जज नहीं किया जाता कि वो ठीक है या गलत है, ठीक है ना?
अच्छा। जी शुक्रिया जी आंसर देने के लिए।
थैंक यू, थैंक यू यार, बहुत शुक्रिया, थैंक यू, अपना ख्याल रखें। योहान साहब दोस्तों हमारे साथ थे, माजरत चाहता हूँ, वल्लाहु आलम। अच्छा ओ यार किधर गया वो? अमित भाई आए हैं। अमित भाई कैसे यार? अमित भाई यार आपको तो जवाब दे दिया हुआ है ना अमित भाई, स्टेज छोड़ दें, आपको तो जवाब दे दिया था। जवाब आपको ये दिया है कि वो प्रोग्राम सुने, मीट मुबारक टू हिंदूज, ठीक है? तो आप ये करें कि जाके वो प्रोग्राम सुने, उस प्रोग्राम के अंदर मैंने बीफ के हवाले भी दिए हैं। अब सारी चीजें इधर मैं दोहरा नहीं सकता, ठीक है ना? सारी चीजें तो मैं दोहरा नहीं सकता हूं। मैंने आपके सामने रेफरेंसेस का जिक्र कर दिया है, वहां जाके देखें। स्वामी विवेकानंद ने complete works of Swami Vivekananda, उन्होंने जिक्र किया है कि सतयुग के अंदर और इवन राम राज्य के अंदर मांस भक्षण किया जाता था, स्पेसिफिकली बीफ खाया जाता रहा है। ब्राह्मण के घर में कोई गेस्ट आते थे या ब्राह्मण किसी के घर में गेस्ट जाता था तो गाय का बछड़ा पकता था, ठीक है। एक बुक है the myth of holy cow, वो बुक पीडीएफ में आपको मिल जाएगी, the myth of holy cow, वो आप पढ़ सकते हैं। इसी तरीके से ऋषि याज्ञवल्क्य की जो उपनिषद है, वो उपनिषद जो है वो डिटेल के अंदर मीट ईटिंग और बीफ ईटिंग के ऊपर बात करती है। वाल्मीकि रामायण में साफ तौर पर लिखा है कि श्री राम और लक्ष्मण ने हिरण जो हैं उनको तीर से मारकर उनका मांस भक्षण किया, खाया। श्री कृष्णा के हवाले से जिक्र मिलता है महाभारत में, स्वामी विवेकानंद कहते हैं तो वो मांस भक्षण किया। शिव जी खोपड़ियों का हार बनाते थे, वो खोपड़ियां प्रोस्थेटिक या प्लास्टिक की या मार्वल स्टूडियो से तो नहीं मंगवाई होती थी, वो शिव जी ने खुद खोपड़ियां खोली होती थी, ठीक है। काली माता जो है वो जो खून पीती है वो रूह अफ़ज़ा या जामे शीरी नहीं है, हुँ? या जो विमटो नहीं है, हुँ? वो जेन्युइन खून होता था। इसी तरीके से मनुस्मृति के अंदर पूरा एक अध्याय मौजूद है जिसमें अभे भक्ष और अभेक्ष दोनों प्रकार के, यानी कौन से खाने खा सकते हैं कौन से नहीं खा सकते हैं, उनके ऊपर बात की हुई है। हम्म? तो ये सारी चीजें आपको मिल जाएंगी, आपको पता चल जाएगा क्या मामला है। अच्छा, एक बंदा आया एक बार ना मीट ईटिंग पे बात चल, कहता है वो राजा महाराजा होते थे, वो राम जो है ना राजा महाराजा थे, वो शिकार शौकिया किया करते थे।
मनुस्मृति के अंदर लिखा हुआ है कि जिस किसी ने शिकार किया सिर्फ अपना शौक पूरा करने के लिए, ये बिल्कुल गलत है, ये हिंसा है, जीव हिंसा। खाने के लिए नहीं, शौक के लिए। तीर मार दिया, हिरन का खोपड़ी टांग दी, तीर मार के शेर की खाल बिछा दी, तीर मार के जनाब रीछ का खोपड़ी डाल दी। तो एक आया आके कहता है राम जी राजा महाराजा थे, शिकार करते थे। मैं कहा लम्मा पा लो, लम्मा पा लो, कहाँ है बिश्नोई गैंग, लम्मा पा लो राम जी नू। राम जी लॉरेंस बिश्नोई आ रहा है, आपने हिरन फड़का दिए, बिश्नोई गैंग आ रहा है। तो ये बात ना करें, काम खराब हो जाएगा, आपकी मेहरबानी। पहले ही कोई किसी गैंग का नाम लेके गोलियां फड़का रहा है और हिंदू राष्ट्र पीछे से अपना काम कर रहा है। हाँ हमें पता है, हमारा मुंह मत खुलवाओ, हाँ हमारा मुंह मत खुलवाओ, हाँ नाम लॉरेंस का डाल दो, ठीक है ना, बिश्नोई समाज का नाम ले दो और अंदर खाते अपना काम करो। वाह, हम समझते हैं इतना तू वांटेड का सलमान खान, हाँ, अंडरग्राउंड रहकर सारा काम करूंगा, हमें पता है कौन है कौन नहीं, हमें फुद्दू नहीं लगा सकते तुम। हाँ उन मेरे पीछे ना लगा दे अजय, क्या पता बिश्नोई भाई के फेसबुक से AMIRHAQ को भी मैसेज अच्छा आना शुरू हो गए। ये नीचे आए थे एक दो बंदे, वो तो मॉडरेटर ने साइड पे कर दिया। अपना एड्रेस बता, एक और है वो इंस्टाग्राम पे भी आ रहा है, अपना एड्रेस बता, अपना फलाना बता। ओए जाने दे, जाने दे, ओए ओए जाने दे, मैं पाद मारूंगा ना तो तेरी आत्मा निकल जाएगी, तेरे प्राण निकल जाएंगे, तो मेरे पास ना फटको, मैं तुम्हें बता दूं। हम्म, चूहे की जान शेर के खराटे से निकल जाती है, धाड़ से नहीं। तुम लोगों के लिए मेरा खराटा काफी है। हाँ, ड्रामेबाज धमकियां लगाते हैं। आजकल तो दीदियों को भी भेज रहे हैं। मुझे लगता है जब से मैंने हलाला वाली वीडियो डाली है ना, उसके बाद से दीदियों के मैसेज मुझे ज्यादा आए हैं सनातनियों के। ओ भाई हम नहीं उसको मानते, क्या हो गया है, तुम तो सीरियस ही ले लिए, हम नहीं मानते उनको। लो बहुत अच्छे, जब से हलाला की वीडियो डाली है सनातनी महिलाओं के मैसेज आना शुरू हो गए।
हद हो गई है यार। यार एक तो कवारा होना भी बड़ा मुश्किल है, क्या पता ये कवारा होने का नतीजा हो, मोदी साहब भी कहते हैं। हम्म, ये बड़ा, ये बड़ा नुकसानदेह है, ये बड़ा नुकसानदेह है। अति त्याग, अत्यंत खेद, अति उत्तम, सारा कुछ एक साथ मिली जुली। अच्छा, मैंने इनको कहा था, मुझे मैसेज करती हैं, मैसेज करके कहती हैं हाय जी, और आला टाइप है, मगर देखें मैं पूरी फीलिंग पकड़ रहा हूं, हैं, हालांकि टाइप था। हाय जी, मैं कहा जी हाँ जी हुक्म, आपसे थोड़ी की बात हो सकती है क्या? मैं कहा एवरी फ्राइडे आवाजें अनसेंसर्ड थोड़ी क्यों, लंबी बात करेंगे। अरे नहीं नहीं, मैं कहा क्यों नहीं, जाती हूं मैं। मैं कहा जल्दी है क्या? कहती धड़के जी आ। मैं कहा उथे ते आ, कन फड़ ले, लाइव ते आके कन फड़ लो Islamophobes. जाती हूं मैं, जाने देता हूं मैं, ऐसे कैसे जाने दूं, हजारों साल की तपस्या के बाद कोई अप्सरा आए, ऐसे कैसे जाने दूं जनाब, मैं भी कोई विश्वामित्रा हूं कि फंस जाऊं। हम्म, चेक करो इन्हों दे। ओ भाई बात आप वो सुन लेना, वो प्रोग्राम सुन लें, मीट मुबारक टू हिंदूज, तो ਰੌਲਾ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ। आमिर हक पोल खोल रहा है, पोल खोल रहा है, इसको बैन कर दो बस कैसे भी। तो कर लो, ट्राई कर लो, पहले भी किया है, घंटा कुछ नहीं उखाड़ पाए, तो कर लो ट्राई। अभी फिर लगे हैं किसी तरीके से इसको यार कुछ किया जाए। अच्छा मेरी रील्स के नीचे आके ना, हैं, और रील्स के नीचे आके तो टैग पता किसे कर रहे होता है? कॉन्डम सिन्हा को, जिसको मैं अपने शिवलिंग पे चढ़ाता हूं, उस सिन्हा को। चेक करो, भरमबाजी चेक करो, कॉन्डम सिन्हा को टैग करके कह रहे होते हैं इसका कुछ कीजिए। वाह, इसका कुछ कीजिए, ये पुत्र लाइलाज है, इसका कुछ कीजिए। इसका कुछ होना होता तो पहले ही हो चुका होता, अब तुम्हारे बस का नहीं, इसका कुछ कीजिए।
मुझे सुन ना लेना कुछ, गंदे बच्चे, नोटी। अच्छा दोस्तों, यार कोई नॉन मुस्लिम आना चाहता है आ जाए, मुसलमान दोस्त प्लीज ज्वाइन ना करें, नॉन मुस्लिम दोस्त ज्वाइन करें जी। मॉडरेटर अगर लिंक देना चाहते हैं, मैं थोड़ा सा वेट कर रहा हूँ, देखते हैं अगर कोई काम का बंदा आ जाता है तो बात रखते हैं इंशाल्लाह। मुसलमान दोस्त प्लीज ज्वाइन ना करें, प्लीज प्लीज प्लीज। अच्छा सुने जी, इस संडे को टिकटॉक के ऊपर India time 11:30 PM, Pakistan time 11 PM TikTok के ऊपर एक ब्रॉड होने जा रही है, जो कि हमारी पहली ब्रॉड होगी ओपन क्वेश्चन आंसर सेशन में। जो लोग इंडिया और पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, चाहे यूपी में हो या कहीं और, वो लोग जो हैं उस ब्रॉड को ज्वाइन कर सकते हैं। अच्छा वैसे सनातनियों को थोड़ी तसल्ली हुई है, कहते हैं टिकटॉक पे आ रहा है तो लगता है इंडिया से तो बाहर ही। दौड़े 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 लगी हुई थी। कोई कहता है जी यूपी की बेसमेंट में ऑफिस है, तूने मेरी चड्डी वहां देख ली थी, मुझे पता चल गया ये यूपी की बेसमेंट में ऑफिस है, पांच छह कंप्यूटर रख के लौंडे लपाड़ों से ये रिसर्च करवा रहा होता। <laughs> ओए जब मुझे पता चला मुझे कोई मजा आया, मैंने कहा चलो फिर एनजी सही, एनजी सही, फिर हूं ਲੱਭਦੇ ਰਹੋ। हम्म तो जो लोग इंडिया पाकिस्तान से बाहर हैं वो लोग जनाब टिकटॉक पर मामला कर सकते हैं। अच्छा प्रोग्राम तो हो गया, लिंक मैं दे रहा हूं नॉन मुस्लिम्स के लिए, आप लोग ज्वाइन करना चाहें तो आ सकते हैं। आखिरी कॉल है, इस दौरान में जो लोग आ गए तो उनके साथ बात करेंगे। मुसलमान दोस्त बैन हो जाएंगे मेरे ख्याल से, आप होना चाह रहे हैं तो ठीक है, आपकी मर्जी, मैं क्या कह सकता हूँ। देखिए मैं ओनली मुस्लिम स्ट्रीम्स करता हूँ, ओनली मुस्लिम स्ट्रीम्स के अंदर मुसलमान दोस्त आते हैं, हम ओपनली उनको लेते हैं, राइट? हम्म उसमें तो ओपनली हम लेते हैं। तो अच्छा जिनको नहीं शो हो रहा तो फिर भाई यूपी में आ जाए, मैं क्या करूं फिर, यूपी में आ जाए ना, पाकिस्तान में चलता है ना उधर इंडिया चल रहा है। अब मैं तो यूपी में हूं, पाकिस्तान में भी टिकटॉक बैन हुआ हुआ है, हाँ पाकिस्तान में भी नहीं चलता टिकटॉक। इसी तरीके से जो मेरी इंफॉर्मेशन है, क्योंकि मुझे नहीं पता, मैं पाकिस्तान में नहीं हूं तो मुझे नहीं पता, ठीक है। तो मैंने सुना है कि पाकिस्तान में भी टिकटॉक बैन है, और इंडिया का तो पता है कि इंडिया में भी बैन हो गया था काफी अरसा पहले। तो या तो आपको यूपी में आना पड़ेगा या फिर आप अगर ओवरसीज कहीं हैं वहां बात हो जाएगी, ठीक है।
तो ये मामला है। और बस हो गई ना बात यार, हो गई ना भाई, हो गई, हो गई। अगली बार आ जाना। तो ये नहीं मैंने सुना है वो कुछ कह रहे हैं कि पाकिस्तान में चलता तो है, मगर वो जो लाइव ब्रॉड है वो पाकिस्तान में नहीं चलती। ये सुना है मैंने। ऐसा ही है ना? तो अच्छा। नहीं वीडियोज़ जा रही होंगी, ब्रॉड नहीं चल लाइव नहीं जिसे लाइव बोलते हैं। टिकटॉक पे लाइव मेरे ख़्याल से नहीं चल रही, राइट? हाँ, देखा? लाइव नहीं चलता। तो वीडियोज़ चलती हैं, वीडियोज़ तो नॉर्मली चल जाती हैं। वीडियोज़ तो फिर मेरे ख़्याल से वीपीएन अगर इंडिया में वीपीएन लगाएँ तो वीडियोज़ चल जाती हैं ना? टिकटॉक की? इंडिया में अगर टिकटॉक इंस्टॉल ये इंस्टॉल भी नहीं होता? हुँ? इंस्टॉ इंस्टॉल तो होता है ना? तो वीपीएन लगाए तो वीडियोज़ चल जाती होंगी, राइट? हाँ, ठीक है। बस सही है। तो ये स ये सूरत-ए-हाल हो सकती है, ठीक है? लेकिन दोस्तों अपना ख़्याल रखिएगा, गलती कोताही माफ़ कीजिएगा, 3 घंटे पूरे होने वाले हैं। इंशाअल्लाह मिलते हैं अगले फ्राइडे को, जो लोग संडे में मिल सकेंगे इंशाअल्लाह ज़रूर। ये जो स्टार्ट की प्रेज़ेंटेशन है, इस सारी की सारी प्रेज़ेंटेशन को मैं कल ही क्लिप ऐड करके आवाज़ हक ऑफ़िशियल पे डालूँगा, ताकि कुरान के बारे में जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, गलतफ़हमी है, वो सबको मिल सके। अपना ख़्याल रखें, गलती कोताही माफ़ कीजिएगा। फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।